मुख्य शब्द, की वर्ड्स कक्ष, कोश, कक्षा ओर्बिटोर, सेल परमानू संख्या, एटॉमिक नंबर परमानू भार, एटॉमिक वेट समिस्थानिक, आइसो टॉप सम्भारिक, आइसो बार कैथोड, कैथोड, एनोड, एनोड केनाल किरन, केनाल रे आव परमानूक, सब एटॉमिक नुकलियोन, नुकलियोन एलेक्ट्रोन, एलेक्ट्रोन प्रोटोन, प्रोटोन नूट्रोन, नूट्रोन सापेक्षिक परमानू भार रिलेट्टिव एटॉमिक वेट द्रविमान संख्या, मास नंबर नाभिक, नुकलियस, गुणित अनुपात का नियम, लौ अफ मल्टिपल प्रपोशन्स हमने सीखा, पर्माणू की प्रारंभिक संकल्पना में पर्माणू को अविभाज्य माना जाता था पर्माणू के भार और आकार की व्याख्या करने वाले डाल्टन पहले वज्यानिक थे उन्होंने गुणित अनुपात की बात करते हुए यह बताया की पर्माणू रासायनिक क्रिया के आरंभ में जितने होते हैं उतने ही अन्त में भी होते हैं अर्थात परमाणों नस्ट नहीं होते। जेजे थामसन के अनुसार परमाणों में धनावेश का बादल रहता है और रिनावेशित कन इस बादल में यहाँ वहाँ धसे रहते हैं। के चारो और घूमते हैं। बोर के अनुसार परमाणों में कक्षाएं होते हैं जिनमें इलेक्ट्रोन चक्कर लगाते हैं। परमाणों की कक्षाओं को क्रमशह K, L, M, N इत्यादी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। परमाणों को संयोजी इलेक्ट्रोन कहते हैं। परमाणों में उपस्थित कुल परोटोनों की संख्या को परमाणू संख्या कहते हैं। परमाणों के नाभिक में उपस्थित परोटोन और निट्रोन के योग को द्रविमान संख्या कहते हैं। उदासीन परमाणों में परोटोन तथा इलेक्ट्रोन की संख्या बराबर होती है। अलग अलग तत्वों के परमाणू जिनकी परमाणू संख्या भिन भिन किन्तु द्रविमान संख्या समान हो एक दूसरे के संभारिक कहलाते हैं। अलग तत्वों के परमाणू जिनकी परमाणू संख्या समान किन्तु द्रविमान संख्या भिन हो एक दूसरे के समिस्थानिक कहलाते हैं। प्रकृती में किसी तत्व के कितने स्वतंत्र समस्थानिक किस अनुपात प्रतीशत में पाये जाते हैं इस पर ओसत परमानुभार का निर्धारण निर्भर करता है।